dp का एरे जब डायगनली फिल हो रहा होता है ना तो वहां पर काफी लोग गड़बड़ कर जाते हैं, ठीक है। वहां पर लोगों को समझ नहीं आता कि dp का एरे भरा कैसे जाए। ये वाला क्वेश्चन matrix chain multiplication, ये इसी टाइप का क्वेश्चन है, इसको आज हम समझने वाले हैं। Welcome to dsaone course. आज हम देखेंगे कैसे हम ये करते हैं क्वेश्चन। बेसिकली क्वेश्चन क्या है, आपको कुछ मैट्रिसेस दे रखे हैं और इन मैट्रिसेस की डायमेंशन दे रखी है two by three, three by four, four by one और वन बाई थ्री। ये चार मैट्रिसेस हैं ए बी सी डी। इनको आपको मल्टीप्लाई करना है। मल्टीप्लाई आप मल्टीपल तरीके से कर सकते हो। यहाँ पर मैंने कुछ तरीके लिखे हुए हैं कि आप चाहो तो पहले ए और बी को मल्टीप्लाई कर दो, फिर रिजल्ट को सी से मल्टीप्लाई कर दो, फिर रिजल्ट को डी से मल्टीप्लाई कर दो। तो कितने ऑपरेशन लगेंगे? तो ऑपरेशन लगेंगे आपके थर्टी एट। ये कैसे आए? जब आप ए को बी से मल्टीप्लाई करते हो तो आपके पास ऑपरेशन आता है two multiply by three multiply by four which is twenty four, ठीक है। तो ये आया ट्वेंटी फोर। उसके बाद ये बन जाएगा आपका टू बाय फोर का एक मैट्रिक्स, राइट। या आपको याद होगा जब भी आप दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करते हो तो ए बी को अगर आप मल्टीप्लाई कर रहे हो सी डी के साथ, ठीक है, तो आपका बी सी के बराबर होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो आप मल्टीप्लाई नहीं कर सकते इन दोनों मैट्रिक्स को। और फिर फाइनल जो आपका रिजल्ट बनेगा वो आपका बन जाएगा ए क्रॉस डी का मैट्रिक्स, ठीक है। ये बेसिक मैथ है। तो वही चीज़ यहाँ पर हो रही है। तो ये आपका टू बाय फोर का बन गया। उसके बाद आप इसके अंदर सी का मल्टीप्लाई कर रहे हो, सी के सी का मल्टीप्लाई कर रहे हो तो two multiply by four multiply by one which is eight, यहाँ से एट आ गया। उसके बाद आप डी से मल्टीप्लाई करोगे इसको तो वो हो जाएगा आपका टू, अब ये बन जाएगा आपका फिर टू मल्टीप्लाई बाय वन का मैट्रिक्स। फिर आप two multiply by one multiply by three which is six. तो यहाँ पे अगर आप सबको जोड़ दोगे तो आप आएगा thirty one, thirty eight operation, ठीक है। तो इस तरीके से आपके थर्टी एट ऑपरेशन आ रहे हैं। अगर आप किसी और तरीके से करोगे तो आपके अलग अलग ऑपरेशन आएंगे। आपको बताना है मिनिमम ऑपरेशंस कहाँ से परफॉर्म हो रहे हैं, ठीक है। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये, इसको हम देखने वाले हैं किस तरीके से हम इसे सॉल्व कर रहे होंगे। तो यहाँ पर एक ब्रूट फोर्स तरीका हो सकता है जिसको हम समझ रहे होंगे रिकर्सिव सॉल्यूशन से। आप क्या कर सकते हो, आपको ए से लेकर डी तक का फाइंड करना, right. A B C D को मल्टीप्लाई करके क्या मिलेगा, उसका आपको मिनिमम चाहिए, right. A B C D के मिनिमम में क्या आएगा, उसके लिए आप कुछ कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हो which are, आप पहले बी सी डी को सॉल्व कर लो, बी सी डी से कितने ऑपरेशन आएंगे, तो आप बी सी डी को सॉल्व कर लोगे तो ये बन जाएगा आपका B C D, right. B C D solve हो गया। उसके बाद जो सब मैट्रिक्स बनेगा उसके अंदर आप ए को मल्टीप्लाई कर दो और यहां से जो रिजल्ट आएगा वो आप ऊपर रिटर्न कर दो, ठीक है। एक तो ये तरीका हो सकता है। एक तरीका क्या हो सकता है, आप ए बी को मल्टीप्लाई कर लो और सी डी को मल्टीप्लाई कर लो और जो रिजल्ट आया इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करके रिटर्न कर सकते हो। एक ये कॉन्फ़िगरेशन हो सकती है, राइट। या फिर एक कॉन्फ़िगरेशन हो सकती है कि आप ए बी सी इनको मल्टीप्लाई कर लो, पहले इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लिया, उसके बाद डी वाले मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर दो रिजल्ट के अंदर और जो भी रिजल्ट आएगा उसको आप रिटर्न कर दो। इन तीनों में से जो भी मिनिमम होगा वो हमारा आंसर होगा, राइट। इन तीनों में जो भी मिनिमम होगा वो हमारा आंसर होगा। और यहाँ पर देख लो ये प्रॉब्लम रिकर्सिव इन नेचर है, या आप रिकर्सिवली से फर्दर कॉल कर सकते हो और रिकर्सिवली आप कॉल करते चलोगे हमें दिख रहा है सब प्रॉब्लम बन रही है, लेकिन इसके अंदर ओवरलैपिंग सब स्ट्रक्चर भी बन रहा है, वो हम देखते हैं किस तरीके से बन रहा है, जिसकी वजह से हम यहाँ पर dp लगा सकते हैं। अब देखो बीसीडी को हमें करना सॉल्व, तो इसके अंदर भी मल्टीपल कॉन्फ़िगरेशन बन सकती है कि आप लोग चाहो तो पहले बी वाले को सी डी के साथ कर दो मल्टीप्लाई और फिर जो रिजल्ट आया वो रिटर्न कर दो, या फिर बी सी को पहले मल्टीप्लाई कर दो और फिर डी के साथ मल्टीप्लाई करके जो भी रिजल्ट आएगा उसको आप रिटर्न कर सकते हो। लेकिन इस वाली सब प्रॉब्लम में देखो हमारे पास जो सब प्रॉब्लम्स बन रही हैं वो दो दो लेंथ की हैं, ए बी और सी डी, तो इसको हम डायरेक्टली यहाँ पर ही सॉल्व कर सकते हैं। ए बी को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बनेगा two multiply by three multiply by four which is twenty four.
plus C D को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो वो बनेगा four multiply by three which is twelve. और उसके बाद जो दोनों को मल्टीप्लाई करके आपस में जो बनेगा वो बनेगा आपका two multiply by four multiply by three which is again twenty four. तो यहाँ से हम रिटर्न कर रहे होंगे सिक्सटी, ठीक है। तो ये वो कॉन्फ़िगरेशन है जिसके अंदर से हमारा सिक्सटी आ रहा होगा। इस वाले में आता है तो यहाँ पर हमारी दो सब प्रॉब्लम बन रही होंगी। पहली बन रही होगी कि आप ए के अंदर मल्टीप्लाई कर दो बी सी का, और दूसरी बन रही होगी कि आप ए बी के अंदर मल्टीप्लाई कर दो सी का और रिजल्ट ऐसे रिटर्न कर दो। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर बी सी ए बी यहाँ पर भी आ रहा है और बी सी एक यहाँ पर भी आ रहा है। हमें यहाँ पर बी सी के लिए सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। तो ऐसा करते हैं ना, बी सी वाले रिजल्ट को स्टोर कर लेते हैं, जिससे कि यहाँ पर सॉल्व ना करना पड़े। हमें यहाँ पर दिख रहा है कि बी सी का रिजल्ट जो है वो कुछ होगा, राइट। बी सी का रिजल्ट होगा three multiply by four which is twelve. तो बी सी का रिजल्ट ट्वेल्व है, तो यहाँ पर दोबारा से कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि बीसी का रिजल्ट ऑलरेडी आपको मिल चुका है ट्वेल्व, राइट। तो इस तरीके से हम यहाँ पर एक डीपी मैट्रिक्स बनाएंगे और उसके अंदर हम इन रिजल्ट्स को स्टोर करते चलेंगे, जिससे कि मैं बाद में अगर सेम क्वेश्चन हमसे पूछा जा रहा है, सेम सब प्रॉब्लम कैलकुलेट करने के लिए आ रही है, तो हम उसे बाद में दोबारा से सॉल्व ना करें। तो ये तो इसका एक टॉप डाउन अप्रोच हो गया। टॉप डाउन अप्रोच से भी आप इसे कर सकते हो, लेकिन वो इतना ज़्यादा इफेक्टिव नहीं होगा। इसको हम करने वाले बॉटम अप अप्रोच से, जिसके अंदर हमें दिख रहा है कि अगर हमें ए बी सी डी ये फाइंड करना है तो हमें बी सी डी पता होना चाहिए, हमें ए बी सी डी पता होना चाहिए, साथ में हमें ए बी सी पता होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि चार लेंथ की अगर प्रॉब्लम आपको सॉल्व करनी है तो उसके लिए आपको तीन लेंथ के, दो लेंथ के, एक लेंथ के आंसर्स पता होने चाहिए, ठीक है। कि तीन लेंथ के क्या हो गया आंसर, तीन लेंथ, देख रहे हो बी सी डी की लेंथ तीन है, ए बी सी डी की लेंथ चार है, ए बी की लेंथ दो है, सी डी की लेंथ दो है। तो आपको सारे के सारे तीन लेंथ के पता होने चाहिए आंसर, सारे सारे टू लेंथ के पता होने चाहिए और सारे सारे वन लेंथ के आंसर भी पता होने चाहिए। सिमिलरली तीन लेंथ की सॉल्व करने के लिए आपको टू लेंथ के सोल्यूशन सारे सारे पता होने चाहिए। तो इस तरीके से हम इसे सॉल्व करने वाले हैं। लेंथ बाय लेंथ हम चल रहे होंगे। पहले हम सॉल्व करेंगे टू टू लेंथ की चेन्स को, उसके बाद हम थ्री लेंथ की चेन्स को सॉल्व करेंगे, उसके बाद हम फोर लेंथ की चेन को सॉल्व करेंगे। तो इस तरीके से जब हम करते हैं ना, तो हमारा जो डीपी वाला मैट्रिक्स होता है, ये डीपी वाला मैट्रिक्स होता है, इसको आप देखोगे कि ये डायगनली फिर फिल हो रहा होता है। पहले ऐसे फिल होगा, उसके बाद ये फिर फर्दर ऐसे फिल होगा, फिर ये ऐसे फिल होगा और इस जगह पे हमें आंसर मिल रहा होगा। तो ये वाली फिलिंग कैसे हो रही होती है, इसमें कई बार लोग कंफ्यूज आते हैं, तो इसको आज हम देख लेते हैं कैसे सॉल्व होने वाला है। इसके बाद हम एक और वीडियो देख रहे होंगे जिसके अंदर हम यही सेम काम कर रहे होंगे, सेम तरीके से चल रहे होंगे, लेकिन वो अलग क्वेश्चन होगा। तो ये वाला देखते हैं पहले। तो इस वाले डीपी मैट्रिक्स को हम फिल करने वाले हैं। हमें क्वेश्चन कुछ इस तरीके से दिया जाएगा कि हमें एक एरे दिया जाएगा। इस एरे के अंदर जो वैल्यूज है ना, जैसे अगर हमारे पास एन मैट्रिक्स है तो हमें एन प्लस वन वैल्यूज दी जाएंगी इस एरे के अंदर। जैसे आप देख सकते हो हमें पांच वैल्यू दी गई है, two three four one five. इससे हमारे चार मैट्रिक्स बन रहे हैं, two by three, three by four, four by one और वन बाय थ्री। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर इनपुट दी गई है, हमें बताना है minimum number of operation for doing this matrix chain multiplication. तो हम करने क्या वाले हैं, मैंने आपको बताया था हम डायगनली चलने वाले हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि हमें बताना है जीरो से फोर वाला आंसर, ठीक है, जीरो से फोर तक का हमें आंसर बताना है। तो उसके लिए सबसे पहले हम ये वाली जीरो, इस साइड तो सारा सारा जीरो फिल होने वाला है, ठीक है, इन सब जगहों पर जीरो ही रहने वाला है, तो इसकी तो टेंशन भी मत लो।
इन जगहों पे जीरो फिल होने वाला है। जीरो वन वाली जगह पे क्या फिल होगा? जीरो वन का मतलब है टू बाय थ्री वाला मैट्रिक्स। तो टू बाय थ्री वाले मैट्रिक्स के अंदर अगर आप मल्टीप्लाई करो, मतलब अगर सिर्फ प्रॉब्लम इतनी है कि टू बाय थ्री वाले मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई कर दो, तो इसमें तो कुछ करना ही नहीं मल्टीप्लाई, राइट। तो इसके अंदर तो जीरो ऑपरेशन होंगे। तो इसका मतलब जीरो से वन, जीरो से वन, टू बाय थ्री के अंदर जीरो ही ऑपरेशन आने वाले हैं। थ्री बाय फोर का मतलब क्या है? थ्री बाय फोर वाले मैट्रिक्स को सॉल्व कर दो, मतलब ये सब प्रॉब्लम है। तो इस सब प्रॉब्लम के अंदर भी हमें दिख रहा है कि कुछ भी मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, थ्री बाय फोर मैट्रिक्स तो अपने आप में ही सॉर्टेड है, ठीक है। तो इसके अंदर भी जीरो ऑपरेशन। तो इसका मतलब हमें दिख रहा है जब लेंथ हमारी, ये जो लेंथ कह लो या फिर डिफरेंस कह लो, जब ये हमारी वन के बराबर है तो हमारे पास जीरो ऑपरेशन हो रहे होंगे। अब हम चलते हैं जीरो से टू, जीरो से टू मतलब टू थ्री फोर, इतने में हमें जाना है। हमें आप देखना है इसके अंदर कितना ऑपरेशन आ रहे होंगे। तो इसके अंदर हम देख सकते हैं two multiply by three multiply by four, इसको हमें डायरेक्टली मल्टीप्लाई कर देना है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास आएगा six multiply four twenty four, यहाँ से आएगा हमारे पास ट्वेंटी फोर। वन से थ्री, वन से थ्री मतलब ये वाला, इसमें हमारा कितना होगा, तो हमारे पास मैट्रिक्स होंगे थ्री मल्टीप्लाई बाय फोर वाला और फोर मल्टीप्लाई बाय वन वाला, तो यहाँ से हमें मिलेगा ट्वेल्व। और फिर आगे चलते हैं, टू मल्टीप्लाई बाय फोर वाला मतलब फोर मल्टीप्लाई बाय वन वाला मैट्रिक्स और वन बाय थ्री वाला मैट्रिक्स, इसके अंदर में मिलेगा four by three which is twelve. तो इस तरीके से हमने दो दो मैट्रिक्स वाली चेन की लेंथ को समझ लिया, ठीक है। हमने एक लेंथ वाली मैट्रिक्स की चेन को सॉल्व कर लिया है, हमने दो लेंथ वाली मैट्रिक्स की चेन को भी सॉल्व कर लिया है, A B, B C, C D, इनके आंसर हमने निकाल लिया। अब हम निकालेंगे तीन लेंथ वाली मैट्रिक्स चेन को, ठीक है। तो हम देखेंगे कैसे आप लोग ए बी सी, अगर ये तीन मैट्रिक्स दिए होते तो इनका आंसर आप कैसे निकाल सकते थे। इसके लिए हमारे पास ये चीज़ें पहले से ही रेडी हैं, तो इनका हम यूज़ करने वाले हैं। तो जब आप ए बी सी का निकाल रहे होगे, जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो कि हमने यहाँ पर ए बी सी को सॉल्व किया था, राइट। इस जगह पर आप देख रहे हो ए बी सी को सॉल्व किया था। तो इसको सॉल्व करने के लिए हमें दो चेन चाहिए थी, या तो ए के अंदर आप बी सी को ऐड कर दो या फिर ए बी के अंदर आप सी को ऐड कर दो, ठीक है। इन दोनों में से जो भी मिनिमम आएगा वो हमारा आंसर होता। तो वही चीज़ मैं यहाँ पर करने वाला हूँ कि या तो ए वाले मैट्रिक्स को पकड़ो, ए वाला मैट्रिक्स क्या होगा, ए वाला मैट्रिक्स होगा टू बाय थ्री, ठीक है। इस वाले मैट्रिक्स को पकड़ो और इसको मल्टीप्लाई कर दो जो भी आपको बीसी से मिल रहा है। तो बीसी से क्या मिलेगा, बीसी से मिलेगा हमें थ्री बाय वन वाला मैट्रिक्स, ठीक है। थ्री बाय वन वाला मैट्रिक्स बनाने के लिए कितने ऑपरेशन लगे होंगे, वो बीसी से मिल जाएंगे, ठीक है। बीसी हमने यहाँ पर सॉल्व कर रखा है, आप देख रहे हो ये जो दो मैट्रिक्स है इनको हमने ऑलरेडी सॉल्व कर रखा है और इनका आंसर हमने यहाँ पर लिखा हुआ है, वो हमारा वन से थ्री में प्रेजेंट है। ये देख रहे हो ये वाला पार्ट हम ऑलरेडी सॉल्व कर चुके हैं। यहाँ से हमें मिलेगा किस तरीके से आप लोग थ्री बाय वन का मैट्रिक्स बना सकते हो और उसका आंसर है ट्वेल्व। तो इसके अंदर आपके ट्वेल्व ऑपरेशन हो रहे थे और जब आप टू बाय थ्री को थ्री बाय वन के साथ करोगे तो इसके अंदर ऑपरेशन होंगे आपके two by two by three which is six. तो टोटल ऑपरेशन यहाँ पे आपके एटीन होने वाले हैं। तो इस तरीके से चलोगे तो आपके एटीन ऑपरेशन होंगे, लेकिन अगर आप दूसरे तरीके से चलोगे, what if आप ए बी वाले को एक ले लो, ठीक है। तो ए बी से आपने बनाया टू बाय फोर का मैट्रिक्स एक, तो ये तो आपका टू बाय फोर का मैट्रिक्स बन गया एक, और सी वाला मैट्रिक्स आपने ऐसे का ऐसे रखा, Two by four का मैट्रिक्स बनाने में कितने ऑपरेशन लगे थे वो हमें मिलेंगे ए बी के आंसर से। ए बी का आंसर आपका जीरो से लेकर टू के बीच में, which is twenty four. तो यहाँ से हमारे पास ऑपरेशन थे ट्वेंटी फोर, इसके अंदर हमने ऐड किया two multiply by four which is eight, multiply by one which is eight, right. यहाँ से हमें मिलेंगे आपके थर्टी टू ऑपरेशन। इन दोनों में से छोटा क्या है, एटीन छोटा है, राइट। तो हमें पता चल गया कि इन दोनों में से छोटा ऑपरेशन एटीन है, तो हम ऊपर एटीन ही रिटर्न कर रहे होते हैं यहाँ पे, तो हम यहाँ पर लिख देंगे एटीन। अब देखते हैं वन से लेकर फोर, वन से लेकर फोर का मतलब है आप बी सी डी इन तीन मैट्रिक्स को सॉल्व करना चाहते हो, ठीक है। बी सी डी मैट्रिक्स यहाँ पर हमने देखा सॉल्व किया है, दो तरीके से सॉल्व हो रहे होंगे ये भी, ठीक है। तो हमारे पास दो ऑपरेशन है, या तो सी डी को सॉल्व करो पहले ही, सी डी को सॉल्व करेंगे तो हमारा बन जाएगा फोर बाय थ्री का मैट्रिक्स एक, ठीक है। तो फोर बाय थ्री का मैट्रिक्स एक बन जाएगा और उसके अंदर आप मल्टीप्लाई करो तो बी वाले मैट्रिक्स को, which is three by four का मैट्रिक्स। तो फोर बाय थ्री का बनाने के लिए सी डी को सॉल्व करने के लिए कितने ऑपरेशन लगे थे आपके, उसके लिए आपके ऑपरेशन लगे थे ट्वेल्व, राइट। प्लस अब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ पे ऑपरेशन लेंगे आपके four three twelve multiply by three is thirty six, forty eight. या फिर आप दूसरे तरीके से चल सकते हो कि आप बीसी को पहले सॉल्व कर लो, बीसी को पहले सॉल्व करोगे तो आपके बन जाएंगे ये थ्री बाय वन का मैट्रिक्स, ठीक है, थ्री बाय वन का मैट्रिक्स बन गया ये। और उसके बाद आप वन बाय थ्री वाले मैट्रिक्स को इसके अंदर मल्टीप्लाई कर दोगे। थ्री बाय वन का मैट्रिक्स बनाने के लिए कितने ऑपरेशन लगे थे, वो लगे थे आपके वन से लेकर थ्री, वन से लेकर थ्री which is twelve, ठीक है, उसके लिए आपके ट्वेल्व ऑपरेशन लगे थे। प्लस आप इसके अंदर three multiply by three which is nine ये ऐड कर दोगे तो ये बन जाएगा आपका ट्वेंटी वन। दोनों में से छोटा क्या, फोर्टी एट या ट्वेंटी वन, छोटा क्या, छोटा ट्वेंटी वन है तो ट्वेंटी वन यहाँ पर हम लिख देंगे। तो हमने देखा यहाँ पर से हमने ट्वेंटी वन रिटर्न किया, यहाँ से हमने एटीन रिटर्न किया। अब जरा इसको और इसको भी सॉल्व करना बच गया, ठीक है। अब हमें ए बी सी डी पूरा का पूरा सॉल्व करना है, इस चीज़ को सॉल्व करना है। इसके लिए हमारे पास तीन जगह जाना है हमें, इधर इधर इधर। इसको तो हमने ऑलरेडी सॉल्व करके वैसे देख लिया, सिक्सटी आएगा, लेकिन यहाँ पर देखते हैं दोबारा से सिक्सटी कैसे आ रहा है और इन दोनों को भी सॉल्व करते हैं इस बार। लेकिन समझना मैं इंडेक्स वाले तरीके से लिखने वाला हूँ, जिससे कि आपको कोड भी अच्छे समझ में आए। मैं अभी तक क्या कर रहा था, यहाँ पर स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर लिख रहा था, राइट। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर जब मैं चीजें लिख रहा हूँ तो इसका मतलब आप समझ लेना कि यहाँ पर मैंने मैट्रिक्स की डायमेंशन लिखी हुई है। अब मैं मैट्रिक्स की डायमेंशन नहीं, अब मैं आपको इंडेक्स की डायमेंशन समझाने वाला हूँ कि इंडेक्स की हेल्प से आप कैसे सॉल्व कर सकते हो। मतलब जीरो से लेकर फोर ये हमें सॉल्व करना है, राइट। जीरो से लेकर फोर, जीरो से लेकर फोर सॉल्व करना है, तो उसके लिए मैं इंडेक्स बाय इंडेक्स चलने वाला हूँ। तो इस बार मैं यहाँ पर पैरेंथेसिस के अंदर करने वाला हूँ, जिससे कि आपको समझ में आए फर्दर कोड कैसे होगा, ठीक है। तो इंडेक्स वाले तरीके में जीरो से फोर हमें सॉल्व करना है। उसके लिए हमारे पास क्या क्या ऑपरेशन है, एक तो ये कि हम जीरो से वन वाले को सॉल्व कर लें अलग, और उसके बाद फिर वन से फोर वाले को अलग सॉल्व कर लें, या फिर हम जीरो से टू वाले को सॉल्व कर लें और फिर टू से फोर वाले को सॉल्व कर लें, या फिर हम जीरो से थ्री वाले को सॉल्व कर लें और फिर थ्री से फोर वाले को सॉल्व कर लें। इन तीनों से जो भी मिनिमम आएगा वो आंसर होगा। यहाँ पर देख रहे हो, ये वाला इसके साथ मैप कर रहा है, ये वाला इसके साथ मैप कर रहा है और ये वाला इसके साथ मैप कर रहा है, दोनों सेम बातें हैं। लेकिन आपको इंडेक्स वाले तरीके से समझ में आएगा किस तरीके से कोड हो रहा होगा इनका। जीरो से वन का मतलब क्या है, एक ही मैट्रिक्स, जीरो से वन, राइट। जीरो से वन हमने देखा यहाँ से जीरो ही मिल रहा है इसके अंदर। तो वन से फोर का आंसर क्या आ रहा है, वन से फोर का आंसर यहाँ पे लिखा हुआ है, वन फोर का आंसर ट्वेंटी वन आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ से तो हमें मिलेगा ट्वेंटी वन प्लस जब आप जीरो वन फोर को मल्टीप्लाई करोगे, zero multiply by one multiply by four, इससे क्या मिलेगा, इससे मिलेगा आपका थ्री थ्री से नाइन मल्टीप्लाई बाय ट्वेल्व। तो यहां से हमें मिलने वाला है eighteen plus twenty one which is नौ तीन जिस थर्टी नाइन, ठीक है। तो इंडेक्स वाले तरीके समझ में आ रहा है। इसके बाद इसको भी देख लेते हैं, जीरो टू, जीरो टू से हमें क्या मिल रहा था, जीरो टू से मिल रहा था हमें ट्वेंटी फोर, तो यहाँ से मिल रहा था हमें twenty four plus two four से कितना मिल रहा था, टू फोर से हमें मिल रहा था ट्वेल्व, प्लस इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो zero multiply by two multiply by four, ठीक है। तो zero multiply by two multiply by four, two multiply by four which is eight, eight multiply by three which is twenty four, तो यहाँ से हमें मिलेगा सिक्सटी, ठीक है। देख रहे हो सिक्सटी मिला था, वही चीज़ यहाँ पर मैंने दोबारा लिखी है। अब देखो जीरो जीरो से थ्री, जीरो से थ्री का आंसर क्या है, जीरो से थ्री का आंसर है एटीन, एटीन प्लस थ्री फोर का आंसर क्या है, थ्री फोर का आंसर तो जीरो ही होगा, देख रहे हो थ्री से फोर का आंसर जीरो है क्योंकि वो तो सिर्फ एक ही मैट्रिक्स है, प्लस जीरो प्लस अगर आप इन दोनों को सॉल्व करोगे तो zero multiply by three multiply by four, zero multiply by three multiply by four which is two multiply by one multiply by three which is six, right. तो यहाँ से मिलेगा सिक्स which is twenty four. इन तीनों में से छोटा क्या है, तीनों में से छोटा है ट्वेंटी फोर, तो यहाँ पर हम लिख देंगे ट्वेंटी फोर, ठीक है। और ऊपर जा रहा होगा यहाँ से, यहाँ से ऊपर जा रहा होगा थर्टी नाइन और यहाँ से ऊपर जा रहा होगा ट्वेंटी फोर, और सबसे छोटा इनमें क्या है, सबसे छोटा है इसमें ट्वेंटी फोर, इसलिए आंसर हमारा ट्वेंटी फोर है। तो ये तो लॉजिक था। अब इस लॉजिक को जरा कोड में देख लेते हैं, कोड में आप लोगों को और क्लियरली समझ में आने वाला है। तो ये रहा हमारा कोड, matrix multiplication ये फंक्शन है जिसके अंदर हमने एक एन पास कर रखा है, where n is the size of this array, उसके बाद वो हमें एरे गिवन है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम एक dp नाम का मैट्रिक्स बनाने वाले हैं which is of size n by n। अब इस dp एरे के अंदर हम डायगनली ट्रैवर्स करने वाले हैं। डायगनली ट्रैवर्स करने वाला चीज़ एक बार समझ लोगे आप तो बार बार आपको रटने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको मल्टीपल जगहों पे वो काम आने वाला है, तो अच्छे समझने वाले हैं, ठीक है। तो डायगनली चलने का तरीका क्या है, सबसे पहले आप एक लेंथ नाम का बना लो, क्योंकि डायगनली जब आप चलते हो मैट्रिक्स के अंदर, यहाँ पर देखो जब आप चल रहे हो तो ये जो लेंथ है, लेंथ बेसिकली ये है जे माइनस आई, ठीक है, जे माइनस आई, कि आप कितने डिफरेंस पे आप चल रहे हो। जब आप ऐसे चल रहे हो तो आपको दिख रहा है डिफरेंस जो आपके पास टू है, जब आप ऐसे चल रहे हो तो डिफरेंस थ्री है, जब आप ऐसे चल रहे हो तो डिफरेंस फोर है। तो वो लेंथ मैंने बना रखा है, लेंथ कह लो, डिफरेंस कह लो, गैप कह लो, कोई भी वेरिएबल बना लो, आपको समझ में आना चाहिए बस, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर वो लेंथ वेरिएबल बना लिया और ये हमने टू से स्टार्ट किया। टू से क्यों स्टार्ट किया, क्योंकि आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पे जीरो वैल्यूज फिल होने वाली है और यहाँ पर भी जीरो वैल्यूज फिल होने वाली है। हमारे क्वेश्चन के अंदर इन दोनों जगहों पे वैल्यू जीरो फिल होने वाली है। आपके अलग क्वेश्चन के अंदर हो सकता है आप वन से स्टार्ट करो, ठीक है, लेकिन हम यहाँ पर टू से स्टार्ट करने वाले हैं, इस तरीके से चलने वाले हैं, ठीक है। अब हम इसके अंदर रो वाइज चल रहे होंगे, एक एक इटरेशन में रो नीचे आ रही है। देखो आप, पहले आप जीरो रो में हो, फिर आप फर्स्ट रो में हो, फिर आप सेकंड रो में हो, तो आप रो बाय रो नीचे आ रहे हो। लेकिन जैसे जैसे आप रो बाय रो नीचे आ रहे हो वैसे वैसे आप कॉलम बाय कॉलम आगे भी बढ़ते आ रहे हो। तो रो के अंदर आप नीचे आ रहे हो, रो प्लस प्लस, कॉलम के अंदर भी कॉलम प्लस प्लस, ऐसे हो रहा है इसके अंदर, ठीक है। एक खास बात और है कि हर इटरेशन के अंदर, चाहे वो ये इटरेशन हो, चाहे इसके बाद अगली इटरेशन हो, चाहे वो अगली इटरेशन हो, सभी के अंदर रो आपकी जीरो से स्टार्ट होती है। देख रहे हो आप हमेशा जीरो रो से स्टार्ट कर रहे हो इस तरीके से चलते टाइम। यहाँ पर भी आप जीरो रो से स्टार्ट करोगे, यहाँ पर भी आप जीरो रो से स्टार्ट करोगे। तो ये वाला फॉर लूप लिखते हैं इसके अंदर, बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है ये वाला फॉर लूप।
मैंने ऊपर एक कॉलम वेरिएबल बना लिया, इसको हम बाद में देखेंगे, पहले हम रो रो वाले को समझते हैं। तो रो हमारी जीरो से स्टार्ट होगी, रो कब तक चलेगी, लेकिन रो चलेगी एन माइनस लेंथ तक। यहाँ पर आप देख भी सकते हो कि सपोज करो इस वाले के अंदर देखते हैं तो लेंथ हमारी यहाँ पर टू है, राइट, ये लेंथ हमारी टू है, तो हमारी इटरेशन यहाँ से लेकर यहाँ तक चलती है, सिर्फ यहाँ से लेकर यहाँ तक चलती है इटरेशन। तो हमने सिर्फ कितना इटरेट किया, जीरो वन टू, ये टू कैसा आएगा, तो ये लेंथ जितनी आपने यहाँ ट्रैवल की थी उतनी लेंथ यहाँ पर ट्रैवल कर रहे हो, राइट। तो आपका जो लूप चल रहा है वो एन माइनस ये लेंथ चल रहा है, ठीक है। तो टोटल अगर इसके अंदर एन होता तो एन माइनस लेंथ आपका ये लूप चल रहा होता, तो इसीलिए हम यहाँ पर इसे सिर्फ एन माइनस लेंथ तक चलाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने वही लिखा हुआ है, एन माइनस लेंथ तक हमारा ये चल रहा है। और उसके बाद हम इसके अंदर अपना dp रो कॉलम को फिल करने वाले हैं, ठीक है। ये हर वैल्यू जो है वो रो कॉलम है, हर वैल्यू रो कॉलम है। तो इस रो कॉलम को फिल करने वाले हैं। इस रो कॉलम को फिल करने का लॉजिक हमने ऑलरेडी देख ही लिया है कि पहले हम इसे इनिशियलाइज कर देंगे मैक्स वैल्यू के साथ, क्योंकि हमें यहाँ पर मिनिमम वैल्यू चाहिए, राइट, मिनिमम वैल्यू चाहिए, तो उसके लिए हम इस इनिशियलाइज कर देंगे मैक्स वैल्यू के साथ। उसके बाद हम एक एक करके रो से लेकर कॉलम तक चलने वाले हैं, और वही वाला लॉजिक जो यहाँ पर मैंने लिखा था कि जीरो वन टू, आप देख रहे हो जीरो से फोर तक अगर आपको जाना है तो आप zero one one four, zero two two four और जीरो थ्री थ्री फोर ऐसे चल रहे हो। तो यहाँ पर आपका जो के है वो ये वाला चीज़ है, बीच वाली चीज़ जो है वो के है। देखो यहाँ पर वन टू थ्री, ये के जो है आपका वन टू थ्री हो रहा है, बीच वाली चीज़ के है। तो के कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, के हो रहा है आपका स्टार्ट रो प्लस वन से, रो जीरो था तो रो प्लस वन से स्टार्ट होके कहाँ तक चल रहा है वो आपका कॉलम तक चल रहा है, ठीक है, कॉलम कॉलम से एक कम तक। तो वही चीज़ मैंने की हुई है यहाँ पे, रो प्लस वन से हमारी स्टार्ट हो रही है के, और के लेस देन कॉलम तक चल रहा है। और इसके अंदर हम इससे इस तरीके से फिल करने वाले हैं कि D P row column equals to math dot min of already जो वैल्यू थी वो, तो शुरुआत में तो वो वैल्यू मैक्स वैल्यू होगी, ठीक है, तो ऑब्वियसली इससे छोटी जो भी वैल्यू मिलेगी वो इससे छोटी ही होगी। तो इसके अंदर हमने क्या किया, एक तो लेफ्ट साइड वाला जो dp से आंसर आया था वो, फिर राइट साइड से जो dp से आंसर आया था वो, उसके बाद इन दोनों को कंबाइन करके जो आंसर आएगा उसको भी इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। तो लेफ्ट साइड से तो आंसर आया था ये, राइट साइड से आंसर आया था ये, उसके बाद कंबाइंड आंसर जो होगा वो ये होगा, और इन तीनों को ऐड करेंगे, ठीक है। इन तीनों को ऐड करके जो आंसर आएगा वो, या फिर जो प्रीवियस आंसर था वो, इन दोनों से जो भी मिनिमम होगा वो हमारा आंसर होगा। और ऐसे हमारे लूप चलता रहेगा फर्दर, फिर हम इसमें कॉलम प्लस प्लस भी कर देंगे और फिर फर्दर इसे रिटर्न कर देंगे, ठीक है। जो इस कॉर्नर की वैल्यू होगी वो होगी zero n minus one, right, zero row n minus one column, तो इसकी जो वैल्यू होगी हम वो रिटर्न कर देंगे। और इस तरीके से करेंगे तो ये कोड हमारा चलेगा। यहाँ पर मैं एक और चीज़ कर सकता था वैसे तो, जैसे कि row equals to zero and then column equals to length, ठीक है। इस कॉलम को यहाँ ना लिखने की बजाय हम इस फॉर लूप के अंदर भी लिख सकते हैं इसको, और रो प्लस प्लस नीचे ना करने की बजाय यहाँ पर भी कर सकते हैं कॉल प्लस प्लस। तो इससे आपका ये थोड़ा और शॉर्ट हो जाता है। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा, ये वाले जो दो फॉर लूप है ना, ये हमेशा कॉमन रहने वाले हैं। तो इन दो फॉर लूप से आप लोग समझ सकते हो किस तरीके से आप लोग डायगनली ट्रैवर्स कर सकते हो, ठीक है। जरा दोबारा से समझते हैं इसे किस तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है। जीरो से फोर तक हमें जाना था, तो उसके लिए मैंने जीरो वन वाले सोल्यूशन को निकाला dp में से कितना था, मैंने वन फोर वाले सोल्यूशन को निकाला dp में से कितना था, और मैंने ऐड कर दिया उसके अंदर जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो आंसर आएगा वो, ठीक है।
और मैंने चेक किया कि जो प्रीवियस आंसर था उससे बड़ा है ये, सॉरी उससे छोटा है ये, अगर उससे छोटा है तो आंसर को अपडेट कर दो, नहीं तो आगे बढ़ो, ठीक है। अब हमारी के की वैल्यू हो गई यहाँ पर टू, के की वैल्यू इस जगह पे वन थी, के की वैल्यू यहाँ पर टू हो गई है। जब के की वैल्यू टू हो गई तो इसके लिए हम देखते हैं कि जीरो टू से क्या आंसर आया था उसको लो, उसके अंदर ऐड करो टू फोर वाले आंसर को, ठीक है। तो dp के अंदर टू फोर भी होगा, dp के अंदर जीरो टू भी होगा, और उसके बाद zero multiply by two multiply by four इसको करके क्या आंसर आ रहा है उसको भी ऐड कर दो, ठीक है। तो ये तीनों चीज़ें ऐड करके जो आंसर आएगा वो होगा सिक्सटी। अगर ये प्रीवियस आंसर से छोटा है तो, तो अपडेट करो, वरना अपडेट मत करो, आगे बढ़ जाओ, के इक्वल्स टू थ्री हो जाएगा अब। और के इक्वल टू थ्री में भी यही सेम काम करना है, जीरो से थ्री वाले आंसर को निकालो dp ऐड में से, उसके बाद थ्री फोर वाले आंसर को निकालो dp में से, उसके अंदर ऐड कर दो जीरो थ्री फोर को मल्टीप्लाई करके जो भी आ रहा है, ठीक है, आ, वो होगा हमारा सिक्स। तो इस तरीके से जो भी मिनिमम होगा वो हमारा ऊपर अपने आप चला जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से जो भी मिनिमम होगा वो हमें मिल जाएगा अपने आप। तो इस तरीके से ही काम कर रहा है। आई होप आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। तो इस वाले के अंदर इतना ही था, ये हार्ड प्रॉब्लम है, तो अगर समझ में नहीं आई तो दोबारा से समझो इसको, अच्छे से समझो, जिससे कि आपको बिल्कुल दिमाग में क्लियर हो जाए। इसी के जैसी और भी एक इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है जो कि सेम कंसेप्ट के ऊपर बेस्ड है, वो आपको और अच्छे समझ में आने वाली है, वो हम कर रहे होंगे नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो में इतना ही था। अगर वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कर देना, कर देना चैनल को सब्सक्राइब। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, चलते हैं, बाय बाय।